Hello everyone, welcome to your history class. We are doing seventh chapter of 12th history. The name of the chapter is An Imperial Capital Vijayanagar. ये इस चैप्टर का फोर्थ पार्ट है। पहले के थ्री पार्ट्स को अगर अभी तक आपने नहीं देखा है तो वो आप मेरे चैनल के प्लेलिस्ट पर जाकर देख सकते हैं। आज हम डिस्कस करने वाले हैं द सेक्रेड सेंटर, धार्मिक केंद्रों के बारे में। जब हमने हमने अपने पिछले पार्ट्स को डिस्कस किया था तो हमने देखा था कि बहुत सारे टेम्पल्स यहाँ पर देखने को मिले हैं। इवन जब हिस्टोरियंस यहाँ की गलियों से गुजरे तो उन्हें जो है गलियों में भी बहुत छोटे छोटे श्राइन्स मिले हैं। अब इतने सारे टेम्पल्स यहाँ पर क्यों बनाए जाते थे, उनके पीछे क्या हिस्ट्री रही और Vijayanagara के एस्टेब्लिशमेंट से पहले यहाँ की क्या हिस्ट्री थी, वो सारी चीज़ें जो है हम इस पार्ट में डिस्कस करने वाले हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। Our first point is choosing a capital, एक कैपिटल को चूज करना। Now we move to the rocky northern end of the city. अब हम जो है सिटी के रॉकी नॉर्दर्न एंड की तरफ मूव करते हैं, यानी कि जहाँ पर बहुत सारी हिल्स थी जो कि तुंगभद्रा रिवर के किनारे पर सिचुएटेड था। एक लोकल ट्रेडिशन के अकॉर्डिंग इन हिल्स पर जो है मंकी किंगडम सेटल्ड था। मंकी किंगडम यानी कि जो वाली और सुग्रीव के द्वारा जो किंगडम किया गया था वो यहाँ पर इन्हीं हिल्स में किया गया था, ऐसा रामायणा में भी मेंशन किया गया है। दूसरा एक और ट्रेडिशन हमें सजेस्ट करता है कि यहाँ पर पद्मा देवी जो कि इस एरिया की, जो कि इस एम्पायर की लोकल मदर गोडेस थी, उन्होंने इन हिल्स में तपस्या की थी भगवान विरूपाक्षा से मैरिज करने के लिए। विरूपाक्षा जो कि इस किंगडम के गार्जियन डाइटी थे, ओके, और जिनको शिव के नाम से भी जाना जाता है। और जिस दिन भगवान विरूपाक्षा और पद्मा देवी की मैरिज हुई थी उस दिन को एनुअली आज भी विरूपाक्षा टेम्पल में सेलिब्रेट किया जाता है। जिस तरह से हम दिवाली और दशहरा सेलिब्रेट करते हैं, सेम उसी तरीके से विरूपाक्षा टेम्पल में आज भी जो है पद्मा देवी और विरूपाक्षा की मैरिज के डे को सेलिब्रेट किया जाता है, ठीक है। एक और कहानी यहाँ पर हमें बताती है कि Vijayanagara के एस्टेब्लिशमेंट से पहले, यानी कि Vijayanagara के पहले का जो पीरियड था उस टाइम पीरियड के यहाँ पर जैन टेम्पल्स भी मिले हैं। मीन्स दूसरे वर्ड्स में हम कह सकते हैं कि ये जो एरिया है वो सेवरल सेक्रेड ट्रेडिशन से एसोसिएट करता है। अब ट्रेडिशन टेम्पल्स को क्यों बनाया जाता था, इसके पीछे एक लॉन्ग हिस्ट्री है। अगर हम हिस्ट्री में पीछे की तरफ मूव करें, बहुत पुरानी डायनेस्टीज़ की तरफ जाएं, जैसे कि पल्लव, चालुक्यस, होयसल्स और चोलास जो थे, ये रूलर्स क्या करते थे, ये लोग टेम्पल्स बनाते रहते थे। टेम्पल्स बनाने के पीछे इनका रीज़न था कि अपनी अथॉरिटी को एस्टेब्लिशमेंट करना लोगों के बीच में, अपनी फेम को बढ़ाना। ये हमने अपने पिछले पार्ट में भी डिस्कस किया था कि जो रूलर्स होते थे वो अपनी फेम को बढ़ाने के लिए टेम्पल्स को बनाते रहते थे। सेम ऐसा ही Vijayanagara के किंगडम्स भी, किंग्स भी किया करते थे कि अपनी अथॉरिटी को लोगों के बीच, बीच में बढ़ाने के लिए, लोगों के बीच में अपनी अथॉरिटी को, अपनी फेम को बढ़ाने के लिए वो लोग टेम्पल्स का यहाँ पर निर्माण करवाया करते थे। ओके, दूसरा रीज़न था कि जो टेम्पल्स थे वो सेंटर ऑफ लर्निंग थे, यानी कि यहीं पर एजुकेशन दी जाती है। जैसे आजकल स्कूल्स में एजुकेशन दी जाती है, पहले जो है टेम्पल्स में एजुकेशन दी जाती थी। ओके, इसीलिए जो रूलर्स होते थे और जो दूसरे लोग होते थे वो यहाँ पर ग्रांट करते थे लैंड और दूसरे रिसोर्सेज को टेम्पल्स को मेंटेन करने के लिए और बिल्ड करने के लिए।
टेम्पल्स का डेवलप होने के पीछे एक और जो इम्पोर्टेंट रीज़न था वो ये था कि जो टेम्पल्स थे वो रिलीजियस, सोशल, कल्चर और इकोनॉमी के सेंटर थे और इसीलिए लोग जो है ज़्यादा से ज़्यादा टेम्पल्स को बिल्ड करते थे और उन्हें जो है मेंटेन भी करते थे टाइम के साथ साथ। अगर हम रूलर्स के पॉइंट ऑफ व्यू से देखें तो रूलर्स जो हैं अपनी पावर, वेल्थ और पियटी को शो करने के लिए इन टेम्पल्स को मेंटेन और मेंटेन करते थे और इनको बिल्ड करते थे। Okay, so it is likely that very choice of the site of the Vijayanagar was inspired by the existence of the shrines of Virupaksha and the Padma Devi. So यहाँ पर जो विरूपक्षा और पद्मा देवी के टेम्पल्स बने हुए थे, श्राइन्स बने हुए थे, इसीलिए Vijayanagara के रूलर्स ने इस एरिया को चूज किया कि भाई ये एक सेक्रेड प्लेस है, बहुत ही पवित्र स्थान है और इसीलिए हम जो है अपना किंगडम को यहीं पर सिचुएट करेंगे। ओके, इनफैक्ट जो वीर Vijayanagara के किंग्स थे वो जो है भगवान विरूपक्षा के बिहाफ पे रूल करते हैं, ऐसा वो क्लेम किया करते थे। मीन्स ऐसा ही हमेशा कहते थे कि भाई हम भगवान विरूपक्षा के बिहाफ पे ही रूल कर रहे हैं। इवन उनके जितने भी रॉयल ऑर्डर्स हुआ करते थे उसके नीचे जो साइन होते थे वो भी श्री विरूपक्षा के साइन होते थे। इसको मैं आपको एक एग्जांपल से बताती हूँ। जैसे मान लीजिए आपका स्कूल है, कॉलेज है, कोई दूसरा इंस्टीट्यूशन है जहाँ भी आप स्टडी कर रहे हैं, जब भी यहाँ पर कोई किसी भी टाइप का कोई नोटिस या सर्कुलर निकलता है तो उसके नीचे साइन किसके होते हैं? प्रिंसिपल्स के होते हैं या फिर इंस्टीट्यूशन के जो मैनेजर होते हैं, जो डीएम होते हैं, उनके साइन होते हैं। सो सेम उसी तरह के से जो किंग्स होते थे, जितने भी वो रॉयल ऑर्डर्स या सर्कुलेशन, सर्कुलेट निकालते थे, कोई भी चीज़ को सर्कुलेट करते थे तो अपने साइन ही उसके नीचे करते थे। बट Vijayanagara के किंग्स के साथ ऐसा नहीं था। जब भी वो किसी रॉयल ऑर्डर को निकालते थे तो वो उसके नीचे जो है विरूपक्षा साइन किया करते थे। और उसका रीज़न ये था क्योंकि वो लोगों को ये कहना चाहते थे, वो बताना चाहते थे कि हम भगवान के, भगवान विरूपक्षा के बिहाफ पर ही यहाँ पर रूल कर रहे हैं, जैसा वो हमें करने को कहते हैं हम सेम वैसा ही कर रहे हैं। एक और टाइटल वो लोग यूज़ किया करते थे, हिंदू सुरातरन। हिंदू सुरातरन ये जो है एक सुरातरन, ये जो है अरेबिक टर्म है जिसका मीनिंग सुल्तान होता है और हिंदी में इसका मीनिंग होता है किंग। ये एक संस्कृत ट्रांसलेशन है, यानी कि सुल्तान की संस्कृत ट्रांसलेशन, ट्रांसलेशन है हिंदू सुरातरन, जिसका मीनिंग होता है हिंदू सुल्तान, Hindu king. Okay, even as they drew on the earlier traditions, even जो Vijayanagara के एम्परर रहे हैं उन्होंने अर्लियर ट्रेडिशंस को अपनाया और Vijayanagara को पूरी तरह से डेवलप भी किया। अब जो है जो टेम्पल्स बनाए जाते थे उनमें जो है रॉयल पोर्ट्रेट भी रखे जाने लगे। Royal portrait in the sense कि जो किंग्स के पोर्ट्रेट होते थे, स्कल्पचर्स होते थे, उनको भी इन टेम्पल्स में रखा जाने लगा। और जो किंग्स होते थे उन वो जब भी इन टेम्पल्स में विजिट करते थे, अब उसको एक ऑर्डिनरी विजिट नहीं समझा जाता था, उसको एक स्पेशल ओकेज़न के रूप में सेलिब्रेट किया जाता था, एक इंपॉर्टेंट स्टेट ओकेज़न के रूप में सेलिब्रेट किया जाता था। अकेले किंग कभी टेम्पल्स में नहीं जाते थे, उनके साथ जो है उनके एम्पायर के जो इंपॉर्टेंट नायक्स होते थे उनके साथ हमेशा वो जाया करते थे। Okay, so इस तरह यहाँ पर नए नए टेम्पल्स को बनाया जाता था, बहुत ज़्यादा टेम्पल्स को बनाया जाने लगा। रीज़न यही था कि किंग्स जो है अपनी अथॉरिटी को लोगों के बीच में एस्टेब्लिश करते थे। अब है गोपुरम एंड मंडप्स, यानी कि ये जो है क्या थे, टेम्पल्स के आर्किटेक्चर थे। इस टाइम पीरियड पर अगर हम टेम्पल्स के आर्किटेक्चर की बात करें तो इस टाइम पीरियड पर आर्किटेक्चर में बहुत सारे नए नए फीचर्स जो हैं ऐड हो चुके थे। इन फीचर्स को ऐड करने का पीछे रीज़न क्या था कि वो जो है किंग की इंपीरियल अथॉरिटी को शो करते थे। और इसका जो बेस्ट एग्जाम्पल था वो था गोपुरम, यानी कि रॉयल गेटवेज। जो गोपुरम्स होते थे वो बहुत ऊंचे ऊंचे बनाए जाते थे, बहुत बड़े बड़े पिलर्स पर बनाए जाते थे। गोपुरम्स इन द सेंस कि गेटवेज, जो गेटवेज होते थे वो बहुत ऊंचे ऊंचे बनाए जाते थे। इतने ऊंचे बनाए जाते थे कि जो सेंट्रल श्राइन्स यानी कि जो छोटे मंदिर होते थे वो उनके पीछे ड्वार्फ यानी कि बोने लगते थे। उनको बहुत ऊंचा ऊंचा बनाया जाता था, इतना ऊंचा बनाया जाता था कि दूर दूरी से ही पता चल जाता था कि भाई यहाँ पर कोई टेम्पल बना हुआ है। बहुत लंबे डिस्टेंस से भी उन टेम्पल्स को कोई भी देख सकता था। और ये सारी चीज़ें किंग की पावर को रिमाइंड करवाती थी, यानी कि किंग की पावर को किस तरह से रिमाइंड करवाती थी। इन टेम्पल्स को बनाने के लिए बहुत सारे रिसोर्सेज, टेक्निक्स और स्किल्स की ज़रूरत पड़ती थी और ये सभी रिसोर्सेज, टेक्निक्स और स्किल्स जो है किंग के द्वारा प्रोवाइड करवाई जाती थी। और इसीलिए ये जो बड़े-बड़े जो टावरिंग गेटवेज थे वो सारी चीज़ें क्या शो कर रहे थे, किंग की पावर को शो कर रहे थे। दूसरा एक और यहाँ पर डिस्टिंक्टिव फीचर्स था इन टेम्पल्स का, वो था मंडप्स यानी कि पैवेलियन। मंडप्स क्या होता था, एक लॉन्ग पिलर्ड कॉरिडोर होता था, यानी कि एक ऐसा कॉरिडोर जिसमें बड़े-बड़े पिलर होते थे, इस तरह से और इस तरह से बनाया जाता था। आपने शादियों में भी मंडप देखा होगा, सेम वैसा ही मंडप होता था। यहाँ पर आप देख सकते हैं ये कल्याण मंडप है जिसमें भगवान की शादी का जो ओकेजन सेलिब्रेट किया जाता है ना, तो यहाँ पर वो सेलिब्रेट किया जाता है। सो इस तरह से बड़े-बड़े मंडप्स यहाँ पर बनाए जाते थे। इस मंडप में आप देख भी सकते हैं कि किस तरह से यहाँ पर इन पिलर्स के ऊपर कार्विंग की हुई है और इन कार्विंग के लिए एक फाइन आर्टिस्ट की ज़रूरत होती थी, स्किल की ज़रूरत होती थी, टेक्निक्स की ज़रूरत होती थी। ये सारी टेक्निक्स, स्किल किसके द्वारा, राजा के द्वारा अवेलेबल करवाई जाती थी। सो इसीलिए ये राजा की पावर को भी शो करती थी। ठीक है, अब हम जो है टू टेम्पल्स के बारे में डिस्कस करेंगे। वो टेम्पल्स हैं विरूपाक्षा टेम्पल और विट्ठल टेम्पल। जो विरूपाक्षा टेम्पल है वो सेंचुरीज पहले बनाया गया था। इनको बताने से पहले आई थिंक आपको क्लियर हो गया होगा कि गेटवेज और मंडप्स क्या होते थे। गेटवेज यानी कि जो बड़े-बड़े गेट्स बनाए जाते थे जिनके ऊपर बहुत अच्छी से कार्विंग की जाती थी, जिनकी वजह से पता चलता था कि भाई हाँ दूर से ही कोई टेम्पल बना हुआ है। और मंडप्स होते थे, एक कॉरिडोर होता था जिसके चारों तरफ पिलर्स होते थे। अभी मैंने आपको पिक्चर भी दिखाई उसकी। ठीक है, सो जो विरूपाक्षा टेम्पल है वो सेंचुरीज पहले बनाया गया है। इवन यहाँ पर जो इंस्क्रिप्शंस मिले हैं वो इंस्क्रिप्शंस हमें सजेस्ट करते हैं कि उसको जो है नाइन्थ और टेंथ सेंचुरी में बनाया गया था। इट वॉज जो जब यहाँ पर Vijayanagara empire establish हुआ तो उन्होंने इस कस्टम को, इस ट्रेडिशन को अपनाया और इसको और भी ज़्यादा आगे बढ़ाया। यानी कि जो जो विरूपाक्षा टेंपल था, जब Vijayanagara किंगडम एस्टेब्लिश हुआ तो वो इतने बड़े स्केल पर नहीं था, लेकिन धीरे धीरे Vijayanagara के जितने भी एम्परर्स थे उनको, उन्होंने इसको और ज़्यादा बढ़ाया, मेंटेन किया और इसको एक बहुत बड़े ऊपर स्केल पर बना दिया। यहाँ जो इसका फ्रंट होल बना हुआ है, टेंपल के सामने एक बहुत बड़ा होल बना हुआ है। ये होल जो है कृष्णा देवा राय को के द्वारा बनाया गया था उनके असेशन के टाइम पर। असेशन क्या होता है? राज्यरोहण, यानी कि जब भी कोई किंग बनता है। तो जब कृष्णा देवा राय यहाँ के किंग बने, उनके असेशन के टाइम पर कृष्णा देवा राय के द्वारा जो है इस श्राइन को बनाया गया था। This was decorated with the delicately carved pillars, और बहुत कार्व्ड, बहुत अच्छी तरह से कार्विंग किए हुए पिलर्स के द्वारा इसको बनाया गया है। ओके, सो और जो ईस्टर्न गोपुरम है, ईस्टर्न गोपुरम यानी कि मंदिर का जो ईस्टर्न ईस्ट की तरफ जो गोपुरम है वो भी कृष्णा देवा राय के द्वारा ही मनाया गया था। These additions meant that the central shrine came to occupy a relatively small part of the complex. ये हमें क्या बता रहा है कि जो सेंट्रल श्राइन था, यानी कि ये जो मंदिर बना हुआ था सिटी के बीच में, अब कृष्णा देवा राय ने इसको एक बहुत बड़ी पिलर के रूप में, बहुत बड़े टेम्पल के रूप में जो है बना दिया। अब टेम्पल्स में ये जो होल्स होते थे उनको वैरायटी ऑफ पर्पस के लिए यूज़ किया जाता था, अलग-अलग पर्पस के लिए यूज़ किया जाता था। कुछ होल्स में तो जो गॉड्स होते थे उनकी इमेज रखी जाती थी और उन इमेज के सामने जो स्पेशल प्रोग्राम्स होते थे उन प्रोग्राम्स में म्यूजिक, डांस, ड्रामा एटसेट्रा, ये सारे प्रोग्राम्स जो है इन्हीं इमेजेस, जो डाइटीज़ की इमेज, जो गॉड्स की इमेजेस रखी हुई होती थी ना, उन्हीं इमेजेस के सामने म्यूजिक, डांस और ड्रामा किया जाता था। जैसे हमने अपने पिछले पार्ट में डिस्कस किया था कि जो ये टेन डेज़ का ओकेज़न को सेलिब्रेट करते थे, तो इस टेन डेज़ में वो लोग बहुत सारा म्यूज़िक, डांस, ड्रामा और बहुत सारे रेसलिंग बाउट्स यहाँ पर होते थे। वो सारे के सारे जो है कहाँ पर सेलिब्रेट किए जाते थे? इन्हीं टेम्पल्स में ही सेलिब्रेट किए जाते थे। दूसरा एक और इनको क्या होता था, यहाँ पर डाइटीज़ की मैरिज को सेलिब्रेट किया जाता था। इन्हीं होल्स में डाइटीज़ की मैरिज को सेलिब्रेट किया जाता था। एक और फीचर था, किसके लिए इन होल्स को यूज़ किया जाता था? डाइटीज़ को स्विंग करने के लिए, यानी कि जो भगवान होते थे, देवता होते थे, उनके झूले इन होल्स में ढले हुए होते थे और लोग जो है उनको झुलाते रहते थे। सो डाइटीज़ को स्विंग करने के लिए भी इन होल्स का यूज़ किया जाता था। जो स्पेशल इमेज होती थी वो श्राइन्स के बिल्कुल बीच में रखी जाती थी और इनका यूज़ जो है अलग-अलग ओकेजन्स पर किया जाता था। ठीक है, ये देखिए यहाँ पर भी ये एक होल, एक होल की पिक्चर दी हुई है कि किस तरह से यहाँ पर कार ये पिलर्स लगाए जाते थे होल्स को बनाने के लिए। ओके, जो दूसरा हमारा वो है विट्ठल टेम्पल। विट्ठल टेम्पल, विट्ठल जो है यहाँ के एक प्रिंसिपल डाइटी थे, यानी कि मुख्य देवता थे, जिनको महाराष्ट्र में एक अलग तरीके से पूजा जाता है विष्णु के रूप में।
कर्नाटका में इनकी जो पूजा जो है वो एक अलग तरीके से की जाती है। यानी कि ये चीज़ हमें क्या शो कर रही है कि भाई Vijayanagara के अलग अलग प्लेसेस पर लोग हैं अपने भगवानों को, अपने देवताओं को अलग अलग तरीके से पूजा करते थे। और Vijayanagara के जो रूलर्स थे उन सबने इन डिफरेंट ट्रेडिशंस को अपनाया और यहाँ पर जो है एक इंपीरियल कल्चर को क्रिएट भी किया। As in the case of other temples, दूसरे टेम्पल्स के केस में अगर हम बात करें तो दूसरे टेम्पल्स में भी ऐसा ही होता था। सेम उसी तरीके से लोग जो अलग-अलग ट्रेडिशंस को यूज़ करते थे। एक यहाँ पर जो अलग-अलग होल्स बने हुए होते थे और एक और जो डिस्टिंक्टिव फीचर हमें जो है विट्ठल टेम्पल का देखने को मिला है वो है the shrine designed as a chariot, यानी कि रथ की तरह भी जो श्राइन्स होते थे, जो मंदिर होते थे, उनका डिज़ाइन किया जाता था। एक डिस्टिंक्टिव फीचर जो कि था चैरियोट स्ट्रीट्स, यानी कि रथ की जो स्ट्रीट होती थी जो कि गोपुरम से सीधी लाइन में जाती थी। जैसे ये गोपुरम है, ठीक है, गेट है, सीधी लाइन में यहाँ पर ये, ये जो एरिया होता था वो एक रथ के रूप में बनाया जाता था, एक रथ की तरह, एक चैरियोट की तरह बनाया जाता था, ठीक है। सो ये जो स्ट्रीट्स होती थी इनका जो फ्लोर होता था वो बड़े-बड़े स्टोन स्लैब से बनाया जाता था। यहाँ पर बड़े-बड़े पिलर्स लगे हुए होते थे। इन पिलर्स के चारों तरफ जो है बहुत सारा स्पेस होता था, जिस स्पेस में मर्चेंट्स जो अपनी शॉप्स को सेटअप करते थे अपने सामान को बेचने के लिए, क्योंकि जो बड़े-बड़े यहाँ पर ओकेजन किए जाते थे ना, सेलिब्रेशन किए जाते थे, उन सेलिब्रेशंस पर बहुत सारे मर्चेंट्स आते थे, इवन Vijayanagara और Vijayanagara के बाहर से भी अपने सामान को बेचने के लिए। और वो लोग जो है अपनी शॉप्स को कहाँ पर लगाते थे, ये जो पेविलियन होते थे, जो होल्स होते थे ना, इन्हीं के चारों तरफ जो पिलर्स होते थे, इन होल्स में जो पिलर्स होते थे, इन पिलर्स के चारों तरफ भी वो अपने शॉप्स को एस्टेब्लिश करते थे। ओके, सो जिस तरह से नायक्स ने यहाँ पर फोर्टिफिकेशन के ट्रेडिशन को कंटिन्यू रखा, सेम उसी तरीके से उन्होंने टेम्पल्स को बिल्ड करने के ट्रेडिशन को भी कंटिन्यू रखा था। इनफैक्ट बहुत सारे ऐसे गोपुरम्स हैं जो कि नायक्स के द्वारा बनाए गए हैं। ओके, सो इस पार्ट में हमने क्या डिस्कस किया कि किस तरह से टेम्पल्स का आर्किटेक्चर किया जाता था। मेन यहाँ पर दो ही डिस्टिंक्टिव फीचर थे, वो थे गोपुरम और मंडप्स, और इन्हीं को यूज़ करके मोस्टली जो टेम्पल्स, जो बड़े-बड़े टेम्पल्स होते थे वो बनाए जाते थे। ये सारे के सारे टेम्पल्स किंग की अथॉरिटी को शो करते थे और किंग भी जो है अपनी अथॉरिटी को, अपनी फेम को, अपनी वेल्थ को शो करने के लिए बहुत सारे टेम्पल्स को बनवाते थे। उनको मेंटेन रखने के लिए भी वो जो है अदर रिसोर्सेज को प्रोवाइड करते थे। ओके, सो आज हम यहीं तक करने वाले हैं। Next part will do in next video. I hope आपको ये सारी चीज़ें जो हमने आज जो सेक्रेड प्लेसेस के बारे में डिस्कस किया है वो सारी चीज़ें क्लियर हुई होंगी। Please tell me in comment section, like and share my videos and subscribe my channel for new updates. Thank you, bye bye, keep learning.